उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के आधार पर स्थानीय नीति niyojan niti की मांग को लेकर लगातार आदिवासी मूलवासी सड़क पर आंदोलन करते हुए नजर आ रहे थे। वहीं आपको जानकारी दे देंगे कि jharkhand सरकार ने कैबिनेट से उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के आधार पर स्थानीय नीति को मंजूरी दे दी है, जिसके बाद राज्य भर में जश्न का माहौल है। वहीं कई लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं। आप सभी को जानकारी दे दूंगी कि पूर्व मुख्यमंत्री madhu koda ने भी अपनी आवाज़ बुलंद की है। उन्होंने कहा है कि अगर उन्नीस सौ बत्तीस खतियान jharkhand में लागू होगा तो कोल्हान पूरे तरीके से जल जाएगा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है सांसद Geeta Koda. हम इन्हीं से बात करते हैं कि लगातार आप लोग आवाज़ अपनी बुलंद कर रहे हैं कि अगर उन्नीस सौ बत्तीस खतियान लागू होता है तो कोल्हान जल जाएगा, जिसमें तीन जिला आता है।
बिल्कुल ये बात सही है, क्योंकि हमारे यहाँ लास्ट सर्वे सेटलमेंट ही सिक्सटी फोर सिक्सटी फाइव का है, सेवेंटी का है। तो ऐसे में हमारे अगर बत्तीस कटअप हो जाता है तो वैसे हमारे जो कोल्हान के बहुत सारे लोग हैं, लाखों लोग हैं, वो इससे वंचित हो जाएंगे। जो वन क्षेत्रों में रह रहे हैं वो इससे वंचित हो जाएंगे। और आज के तारीख में चौंसठ के आधार पर ही हमारे वहाँ पर चाहे वो जाति प्रमाण पत्र हो, आवासीय प्रमाण पत्र हो या फिर खरीद बिक्री हो, तो वो चौंसठ के आधार पर ही हो रहा है। तो ऐसे में हमने बस यही सरकार को कहा है कि आपने बत्तीस कटअप कर दिया है तो उसके बाद के लोगों का क्या? हमारे पास खतियान है, हम चौंसठ खतियानधारी हैं, तो क्या हम हमको कहाँ जाना है? क्योंकि आपने तो उसके बाद के लोगों को डिफाइन नहीं किया है। आपने सीधे कह दिया है कि जो भूमिहीन है वो ग्राम सभा में जाएंगे, तो हम जो खतियानधारी हैं हम कहाँ जाएंगे? तो ये हमने सरकार को एक सजेशन के रूप में भी कुछ अपने सुझाव दिए हैं, क्योंकि माननीय न्यायालय ने भी कहा है दो हज़ार दो के जो उनका अगर हम ये स्टडी करें तो उसमें उन्होंने यही कहा है कि सरकार को सभी को सभी के हितों को ध्यान में रखते हुए नीति बनानी है। तो ऐसे में हमने जो वहाँ के दर्द है, वहाँ का जो तकलीफ है, वहाँ की जो टेक्निकल चीज़ें हैं, वो हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को भी दिया है। और कल हमने आदरणीय अविनाश पांडे जी को भी इससे अवगत कराया है, ताकि वो हमारे शीर्ष नेतृत्व को भी इससे अवगत करा सके कि बत्तीस से क्या नुकसान है, क्या फ़ायदा है। अगर इसमें जो खतियान खतियानधारी हैं अगर वो हो जाए तो उससे क्या फ़ायदा और नुकसान है।
jharkhand को अलग राज्य बने बाईस साल हो गए। आदिवासी मूलवासी का कहना है कि हमें हक और अधिकार नहीं मिला था। अब उन्नीस सौ बत्तीस खतियान लागू हो जाएगा तो हमें हक और अधिकार दोनों मिलेगा।
बिल्कुल मिलेगा। तो उसमें चौंसठ वालों को आप क्यों किनारे करें? वो भी तो झारखंडी है ना, वो भी jharkhand में ही है, जो खतियानधारी हैं, तो आप उनको भी ये उनको कैसे इस ये से लाभ मिलेगा? सरकार बस यही तो स्पष्ट करे। हम तो यही चाह रहे हैं कि भाई सरकार स्पष्ट कर दे कि आखिर हम लोग हम जो चौंसठ वाले हैं हम लोगों का क्या है, जो खतियानधारी हैं, खुटखटी हम लोग हैं, हम लोगों का क्या?
डोमिसाइल को लेकर दो हज़ार दो में भी हिंसा भड़क गई थी। अब इस वक्त भी मुख्यमंत्री hemant soren उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर भी उन्होंने कैबिनेट से मंजूरी दे दी है। अगर ये लागू होता है तो कितनी परेशानी होगी यहाँ की जनता को?
बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाएगी, क्योंकि टेक्निकल अगर हम इस पर जाए तो बहुत सारी बहुत सारी बातें हैं। आज बहुत लोगों के पास में खुटखटी होते हुए भी उनके पास में कागज़ पत्तर नहीं है, तो वैसे लोगों का क्या होगा? जब अगर हम बत्तीस की बात करें, क्योंकि हमारे अगर कोल्हान की हम बात करें तो वो ये बारह तेरह चौदह में भी हुआ है। तो वैसे लोग जिनके पास में कागज़ पत्तर उस समय का नहीं है लेकिन अब का है, तो उन लोगों का क्या होगा। और आज जितने भी हम, मैंने पहले भी कहा कि क्योंकि अभी जितने भी सर्टिफिकेट्स बन रहे हैं वो चौंसठ के आधार पर हो रहे हैं, तो वो कैसे आप इसको समायोजित करिएगा, इसको कैसे सुधार करिएगा या क्या करिएगा, तो हम एक सुझाव दे सकते हैं, हम सरकार को बता सकते हैं। और सरकार, मुझे जहाँ तक उम्मीद है कि ये सरकार jharkhand की साढ़े तीन करोड़ जनता जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं माननीय मुख्यमंत्री जी, तो सभी के हितों का वो ध्यान रखेंगे, सभी का किसी का अधिकार मारा नहीं जाए, किसी का हक नहीं मारा जाए, इसका भी वो ध्यान रखेंगे।
तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद थी सांसद Geeta Koda जी, जिन्होंने सीधे शब्दों में कहा है कि जिस तरीके से मुख्यमंत्री hemant soren ने उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के आधार पर स्थानीय नीति को कैबिनेट से मंजूरी दे दी है, अगर उन्नीस सौ बत्तीस खतियान jharkhand में लागू हो जाएगा तो काफ़ी परेशानी होगी, चूँकि कोल्हान पूरे तरीके से जल जाएगा, कोल्हान के तमाम जो लोग हैं वो सरकार के तमाम योजना से वंचित हो जाएंगे। इन्होंने ये भी कहा है कि हमने मुख्यमंत्री hemant soren को ज्ञापन भी दिया है, उनसे मुलाकात भी करेंगे और मुख्यमंत्री hemant soren इस ओर क्या कुछ पहल करेंगे ये तो आने वाले वक्त ही बताएगा। लेकिन Geeta Koda ने कहा है कि हमें मुख्यमंत्री hemant soren से काफ़ी उम्मीद है। अपने कैमरा पर्सन कुणाल के साथ मैं करिश्मा सिन्हा, न्यूज़ बाईस को ranchi.